नमस्कार, मैं हूं तोरल और आप देख रहे हैं Tatkal News Live. राहुल गांधी के लंदन में दिए गए बयान पर संसद में हंगामे के बीच लगातार दूसरे दिन लोकसभा और राज्यसभा की कार्यवाही स्थगित कर दी गई है। भाजपा के सूत्रों ने आज कहा कि वे कांग्रेस सांसद राहुल गांधी को तब तक सदन में बोलने नहीं देंगे जब तक वे वह लंदन में भारतीय लोकतंत्र पर की गई अपनी टिप्पणी के लिए माफी नहीं मांग लेते। संसद के दोनों सदनों ने आज फिर से स्थगित कर दिया गया है। भाजपा सांसद जोरदार नारों के बीच राहुल गांधी से कैम्ब्रिज विश्वविद्यालय में अपनी टिप्पणी के लिए माफी मांगने की मांग कर रहे हैं। वहीं विपक्षी दल भी कई मुद्दों पर सरकार को घेर रहे हैं। कांग्रेस का आरोप है कि आज सदन की कार्यवाही के ऑडियो को म्यूट कर दिया गया है, जबकि संसद के अंदर अफरा तफरी मची हुई थी। कांग्रेस ने राहुल गांधी के इस आरोप को दोहराते हुए कि संसद में विपक्षी नेताओं के माइक्रोफोन म्यूट कर दिए गए थे, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी पर कटाक्ष किया है। राहुल गांधी को आज दूसरी बार लोकसभा में देखा गया क्योंकि उनकी टिप्पणियों पर विवाद छिड़ा हुआ है, लेकिन सदन को अगले सप्ताह तक के लिए स्थगित कर दिया गया है। इससे पहले कि कोई कामकाज हो पाता, राहुल गांधी ने कहा कि वह सदन के अंदर अपने ऊपर लगे आरोपों का जवाब देना चाहते हैं, लेकिन भाजपा इस पर अड़ी है कि वह पहले माफी मांगे।